Namskar doston, मेरा नाम है Sumit और स्वागत है आप लोगों का मेरे इस YouTube channel its sumit kumar की एक और नई video में। आज हम बात करने वाले हैं tata Tiago में एक कमी के बारे में जो कि काफ़ी ज़्यादा अनोइंग है, काफ़ी ज़्यादा बेकार लगती है और ख़ास करके पाँच छः लाख रुपए जब व्यक्ति खर्च करता है और इतनी छोटी सी दिक्कत बार बार परेशान करती तो तो, तो और भी ज़्यादा बेकार लगती है। सो, इससे पहले कि आप कमेंट करो कि भाई तुझे अगर बिना परेशानी वाली गाड़ी चाहिए तो तू साइकिल ले ले, इस video को पूरा ज़रूर देखना, आपको समझ में आएगी कि ये दिक्कत क्या है और क्यों है। और आपके पास यदि tata Tiago है तो क्या आपको भी ये समस्या आ रही है तो कमेंट में ज़रूर बताना। सो समस्या क्या है उसके बारे में पूरी बात करते हैं, पूरी कहानी मैं आपको सुनाता हूँ। इस गाड़ी को मैंने लिया था 2019 अप्रैल में। अब 2019 अप्रैल में लेने के लगभग दो हफ्ते बाद ही इस गाड़ी को मैंने हज़ार किलोमीटर के लगभग चलाया और फर्स्ट सर्विस पे लेके गया। तो इस गाड़ी में मुझे एक समस्या देखने को मिली है, वो थी कि इसके फ्रंट के दोनों डोर्स में काफ़ी ज़्यादा rattling noise देखने को मिल जाती। मतलब कि जब गाड़ी दचकों में या कहीं चलती थी ना तो मतलब काफ़ी धड़-धड़ भड़बड़ की आवाज़ आती, भगवान जाने क्या आवाज़ थी। कंपनी वालों को मैंने बताया कि भैया इसमें ये समस्या है, आप इसे सुधारो। तो पहले तो वो मानने को तैयार नहीं होते हैं कि इसमें कहाँ समस्या है, कहाँ है बताओ। थोड़ी मोटी छो, छोटी मोटी समस्या जो है वो तो हर गाड़ी में आती है, मतलब कहाँ आवाज़ आ रही है, क्या आवाज़ आ रही है। ऊपर से म्यूजिक सिस्टम चला देंगे, एसी वैसी चला देंगे और सर्विस सेंटर में लेके गए तो खूब पेट्रोल जलाएंगे, बताएंगे कि दिखाओ बताओ कहाँ है। हाईवे पे चलाएंगे तो कैसे आएगी भाई समस्या समझ में। फिर उन्हें कच्चे रोड पे उन्होंने चलाया, मुश्किल से तो वो माने कि चलो हाँ ठीक है आवाज़ आ रही है। फिर आवाज़ को उन्होंने सुधारा। सुधारने में भी उन्होंने क्या किया आप जान के हंसोगे कि जो गेट है यहाँ पर इसे खोला और उसे खोलने के बाद यहाँ पर कुछ इस तरीके से पैर लगाया और ऐसा खींचा तो ये मतलब इसको अपने पोजीशन पे सेट करने की कोशिश करी, वो सेट हो गया और ऐसे दो तीन बार ठोक ठाक के बता दिया, बोले कि हाँ चलो ठीक है समस्या सॉल्व हो गई। <laughs> लेकिन दो हफ्ते बाद फिर से जो नॉइज़ है, rattling noise है, वो दरवाज़ों में से आने लग गई और इस बार एक दरवाजे की बजाय दोनों दरवाज़ों में से आने लग गई। सो दोनों दरवाज़ों में से आने लग गई। फिर मैं परेशान हुआ। अब भाई सर्विस सेंटर जो है हमारे घर से काफ़ी ज़्यादा दूर है और इतनी दूर आने जाने में तेल तो खर्च होता ही है। दिल पे पत्थर रख के गए और वहाँ पर हमने जो डोर्स हैं उनको वापस से उन्हें बताया कि सर ये आवाज़ आ रही है, नई गाड़ी है, अभी देखो आप क्या समस्या आ रही है। तो फिर वापस से मानने को तैयार नहीं, मानने को तैयार हुए तो फिर वापस से उन्होंने खोला खाली करी और इस बार मतलब कि पाँव वाँव लगा के ठीक नहीं करी, इस बार काफ़ी अच्छे से नट बोल्ट वगैरह खोले दोनों दोनों डोर्स को, दोनों डोर्स पे नट वगैरह खोले और फिर काफ़ी अच्छे से मतलब अंदर से सारे नट बोल्ट अच्छे से जो है टाइट करके बताए कि चलो ठीक है। फिर उसके बाद समस्या हालांकि सॉल्व हो गई, ऐसा नहीं था सॉल्व नहीं हुई। फिर एक एक महीने के लगभग फिर से गाड़ी में डोर्स पे से आवाज़ आने लग गई और फिर डोर्स के साथ साथ इसके डैशबोर्ड में से भी आवाज़ आने लग गई। अब इस बार हद हो गई। अब फिर मैं लेके गया इस गाड़ी को वापस से सर्विस सेंटर में। इस बार बोला सर ये तो बहुत ज़्यादा दिक्कत है। मैंने फीडबैक वगैरह दिया, उन्हें फॉर्म भरा, कंपनी में शिकायत भी करी कि मैडम ये क्या दिक्कत है, गाड़ी में रेटलिंग नॉइज़ क्यों आ रही है, ऐसा क्या है जो खड़खड़ खड़खड़ कर रहा है, नई गाड़ी है अभी तो कहीं पे ज़्यादा रगड़ी भी नहीं है, ना ऑफ रोडिंग करी ना कुछ करी। सो पाँच छः लाख रुपए जब व्यक्ति खर्च करे तो इतने इत, ये वाली समस्या आनी नहीं चाहिए। समस्या आए तो कुछ हाई लेवल की आए भाई, लगे भी कि हाँ यार समस्या है, लेकिन ये टुच्ची सी समस्या ना मुझे बहुत ज़्यादा बेकार लग रही थी, और ख़ासकर जब नई गाड़ी थी। हालांकि अब तो इस गाड़ी को एक साल हो गया है, सो अब भी ये समस्या है, ऐसा नहीं है कि नहीं है। सो जब मैं डैशबोर्ड में ये बताने गया उन लोगों को कि इसमें ये नॉइज़ आ रही है और इसके गेट पर भी ये नॉइज़ आ रही है, तो उन लोगों ने क्या किया, आप सुन के हंसेंगे, उन्हों उन लोगों ने वो जो गद्दे का फोम नहीं आता वो वहाँ पे आगे पीछे कहीं कहीं पे लगा के दे दिए और बोलते हैं कि चलो ठीक है अब समस्या सॉल्व हो गई और अब इस वाली गाड़ी में से आवाज़ नहीं आएगी। ठीक है, समस्या सॉल्व हो गई उन लोगों की मान ली। फिर एक महीने बाद आवाज़ आने लगी। सो व्यक्ति
अगर हम करें तो करें क्या, बोले तो बोले क्या?
तो सुधारने का तरीका आप लोगों ने देखा, फोम लगा के उन लोगों ने सुधार दिया और फिर फोम लगा के सुधारने के एक महीने बाद फिर से इसमें आवाज़ आ गई। अब फिर मेरे से पेट्रोल का खर्चा सहा नहीं गया भाई, गरीब आदमी, और फिर मैं गया ही नहीं सर्विस सेंटर में उसके बाद से। और जब भी जाता हूँ सर्विसिंग करवाने गाड़ी की तो उन्हें एक ही समस्या बताता हूँ, इस गाड़ी में रैटलिंग नॉइज़ है, इसे सुधारो। सो फिर एक मुझे काफ़ी ज़्यादा सज्जन व्यक्ति मिले इनके सर्विस सेंटर में, उन्होंने बताया कि भाई tata Tiago में ये जो समस्या है ये इस गाड़ी का मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट है। अब नया व्यक्ति जो भी नई नई गाड़ी लेने जाएगा वो रेटलिंग नॉइज़ तो चेक नहीं कर पाएगा, बाकी की छोटी मोटी चीज़ें कितनी भी चेक कर ले लेकिन रेटलिंग नॉइज़ चेक नहीं कर पाएगा। सो और करेगा भी कैसे, नई गाड़ी में थोड़ी आती है वो तो, जब एक दो हफ्ते हो जाते हैं गाड़ी थोड़ी सी चल लेती है उसके बाद आती है। सो ये समस्या इस एक इस गाड़ी में है। आप जब भी गाड़ी लें इस चीज़ को थोड़ा सा ध्यान रखें। बाकी मैंने आप लोगों को बता दिया, अगर आपके पास tata Tiago है और उसमें ऐसी कुछ समस्या है, क्या उसका रिस्पॉन्स है, कमेंट में ज़रूर बताएं। बाकी यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा इस वाले चैनल को ऑटोमोबाइल से रिलेटेड कंटेंट के लिए। बाकी वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलूंगा मैं आपसे अगले वाली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।
क्या लिखूंगा मैं?
बाय बाय बोल दे।
Bye bye.